Hey guys, welcome to my channel Sahu science classes. तो आज की वीडियो क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए है, क्योंकि आप जानते हो कि आपके 16 फरवरी से यूपी बोर्ड के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं और आपके पास समय बहुत कम है। तो आपके लिए शॉर्ट रिवीजन और बहुत ही जल्दी रिवीजन्स के लिए वीडियोस आने वाली हैं, जिसमें आज की वीडियो में मैं आपको physics के भौतिक विज्ञान, physics के most important Numericals कराने वाला हूं और आज से मैं most important numericals, most important derivations सारी चीज़ें आपको डाला करूंगा, तो आप चैनल पर देखिएगा और अपना रिवीजन कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम कुछ न्यूमेरिकल करते हैं और आज जो न्यूमेरिकल मैं बताने वाला हूं वो लेंस चैप्टर के Numericals हैं और वो आपके एग्जाम में आने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं। सबसे पहला जो मैं आपको क्वेश्चन कराने वाला हूं वो लास्ट ईयर ही आया है, यानी कि 2022 का ही एक न्यूमेरिकल कराने वाला हूं। तो आइए समझते हैं कि क्या कहता है हमारा न्यूमेरिकल। तो देखिए न्यूमेरिकल आपको दिख रहा होगा क्या कि एक 1.5 अपवर्तनांक वाले अवतल लेंस की वायु में फोकस दूरी इतनी है, इसे 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में रखे जाने पर लेंस की फोकस दूरी एवं प्रकृति बताइए। तो देखिए गाइस, ऐसे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है जरा समझते हैं। तो देखो सबसे पहले आपको क्या देखना है कि एक 1.5 अपवर्तनांक वाले, तो 1.5 अपवर्तनांक किसका है, लेंस का है। तो हम कह सकते हैं कि लेंस जो होता है उसका अपवर्तनांक क्या होता है, स्मॉल एन। लेकिन आपको एक चीज समझनी होगी कि लेंस है, है ना, अगर ये लेंस कहीं नहीं रखा है तो सिंपल वायु में रखा है, वायु में रखा है मतलब इसके अंदर क्या होता है, ग्लास होता है, और बाहर क्या होती है, एयर होती है। तो हम कह सकते हैं जो इसका अपवर्तनांक होगा वो दो चीज़ों के सापेक्ष होगा, किस किस के, एक तो एयर के रेस्पेक्ट में ग्लास में, है ना। तो ये क्या दे रखा है आपको, ए एन सब ए एन जी दे रखा है। क्या दे रखा है आपको, ए एन जी। क्या एक 1.5 अपवर्तनांक वाले अवतल लेंस की वायु में फोकस दूरी, तो ये क्या दे रखा है आपको भाई, अवतल लेंस दे रखा है और वायु में फोकस दूरी दे रखी है। और सबसे पहले हमने देखा कि इसका अपवर्तनांक कितना है, ए एन जी 1.5, और वायु में फोकस दूरी मतलब एफ सफिक्स में ए कितना दे रखा है, 20 सेंटीमीटर दे रखा है भाई, कितना, 20 सेंटीमीटर दे रखा है, है ना। सबसे पहले तो हम जो हमारा गिवन पार्ट है उसको लिख लेते हैं, ठीक है। ए एन जी हो गया 1.5 और एफ ए हो गया 20 सेंटीमीटर। आइए आगे का क्वेश्चन पढ़ते हैं। आगे का क्वेश्चन ये कहता है इसे 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में रखे जाने पर, यानी कि इसने क्या बोला कि एक द्रव है, है ना भाई, इसने क्वेश्चन में बोला कि एक द्रव है जिसका अपवर्तनांक 1.6 है, तो इसका मतलब क्या हो गया, द्रव को इंग्लिश में क्या बोल दो भाई, द्रव को बोल दो लिक्विड, है ना। अब लिक्विड है, लिक्विड का अपवर्तनांक दे रखा है, अब किसी का भी अपवर्तनांक दे रखा है तो वो हमेशा किसके होगा, एयर के रेस्पेक्ट में होगा, वायु के रेस्पेक्ट में होगा। यानी कि आपको क्या दे रखा है, आपको दे रखा है ए एन और एल, है ना भाई। देखो ऐसे लिखना होता है, पहले एन लिख लो, फिर सफिक्स में ए लिख लो और फिर एल लिख लो, ठीक है। तो A N L is equals to दे रखा है आपको 1.6, है ना, 1.6 अपवर्तनांक दे रखा है, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, रखे जाने पर लेंस की फोकस दूरी एवं प्रकृति बताइए। क्या पूछा है, लेंस की फोकस दूरी एवं प्रकृति बताइए। तो भाई लेंस की फोकस दूरी मतलब एफ एल निकालनी है, क्योंकि अब वो द्रव में रखा जा चुका है और उसकी प्रकृति की वो कैसा नेचर शो करेगा। भाई जरूरी नहीं है कि वो अवतल है वायु में तो वो अंदर अवतल ही प्रदर्शित करे। तो देख लेते हैं भाई इसको कैसे सॉल्व करना है। ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पक्का डेफिनेटली मिलने वाले हैं, 2023 में ऐसा क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। तो हमें कैसे करना है आइए समझते हैं। सबसे पहले आपको देखना होगा कि आपको लेंस मेकर आता है या नहीं। तो lens maker one upon F is equals to क्या होता है, एन माइनस वन और one upon R one minus one upon R two, ठीक है। आपको ये फॉर्मूला बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए, इसका डेरिवेशन भी मैं कराऊंगा लेंस मेकर का। आज मैं न्यूमेरिकल से शुरुआत कर रहा हूँ। तो देखो भाई इस न्यूमेरिकल को हम कैसे बांटेंगे। सबसे पहले वन अपॉन एफ है तो एयर में है, है ना, पहले एयर में, तो एयर में है तो लेंस एयर में रखा है। जब किस में रखा है, लेंस एयर में रखा है, वायु में रखा है, तो क्या हो जाएगा ए एन जी माइनस वन और ये हो जाएगा one upon R one minus one upon R two. एक चीज़ तो ये हो गई, ठीक है। अब जब ये one upon F A is equals to this है तो हम कह सकते हैं भाई कि वन अपॉन एफ ए, तो वन अपॉन एफ ए कितना था, ट्वेंटी था हमारा, एफ ए कितना था twenty, is equals to A N G, A N G कितना था वन पॉइंट फाइव था, वन पॉइंट फाइव माइनस वन, ठीक है। और ब्रैकेट में क्या है, one upon R one minus one upon R two. आ गई बात समझ में। अब आते हैं next one upon F L पे। तो भाई वन अपॉन एफ एल है, तो देखो जब एयर में था तो एयर के सापेक्ष था, अब वो ग्लास किस, वो जो लेंस है वो किसमें है, लिक्विड में है, तो वो लिक्विड के रेस्पेक्ट में हो जाएगा L N G minus one और one upon R one minus one upon R two. आ गई बात समझ में। अब आपको ये समझना होगा कि हमारे पास एल एन जी तो नहीं है, क्योंकि हमने देखा कि हमारे पास क्या गिवन था, ए एन एल गिवन था, लेकिन हमारे पास एल एन जी नहीं है। तो एल एन जी कैसे निकालेंगे, देखिए आपको पता होगा one N two is equals to क्या होता है, एन टू अपॉन में एन वन, मतलब ये वाला ऊपर आया और ये वाला नीचे आया। तो ऐसे ही एल एन जी क्या हो जाएगा, एन जी ऊपर आ जाएगा और एन एल नीचे आ जाएगा, और ये दोनों किसके रेस्पेक्ट में होंगे, एयर के। तो एल एन जी का फॉर्मूला हो गया ए एन जी अपॉन में ए एन एल, ठीक है। आइए अब इसकी वैल्यू रख देते हैं। तो one upon F L is equals to क्या हो जाएगा, A N G upon A N L minus one और ब्रैकेट में one upon R one minus one upon R two, ठीक है। अब इसकी वैल्यू रख देते हैं। देखो वन अपॉन एफ एल तो हमें भाई पता नहीं है, निकालना है एफ एल, है ना, ए एन जी, अब ए एन जी और अपॉन ए एन एल, तो ए एन जी कितना था वन पॉइंट फाइव था और ए एन एल कितना था हमारे पास वन पॉइंट सिक्स था, तो वन पॉइंट सिक्स माइनस वन।
क्या आ गया, one upon R one minus one upon R two. अब हमें क्या करना है, एक हमारे पास ये इक्वेशन है, एक हमारे पास ये इक्वेशन है, दूसरी इन दोनों को डिवाइड कर देना है। क्यों? क्योंकि वन अपॉन आर वन और one minus one upon R two ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे और एफ एल की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। पहले इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखो सबसे पहले हमने देखा one upon F L is equals to क्या है, वन पॉइंट फाइव, देखो एलसीएम लेंगे तो ये उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा इसका, है ना, जब इसका इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसका इधर हो जाएगा तो अपॉन में क्या आ जाएगा, पूरे के अपॉन में आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स, है ना। या फिर देखो ऐसा कर सकते हैं, सबसे पहले पॉइंट से पॉइंट काट देते हैं तो नीचे सोलह बचेगा बस, है ना, ईजी हो जाएगा। अब सोलह एकम सोलह, तो पंद्रह माइनस सोलह क्या हो गया, पंद्रह माइनस सोलह हो गया, और इंटू में one upon R one minus one upon R two. अब देखो भाई एक इक्वेशन ये मान ली हमने, एक इक्वेशन ये मान ली वन वाली। अब इन दोनों का क्या कर देना है, डिवाइड दे देना है। जब इन दोनों का डिवाइड देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, देखो वन अपॉन ट्वेंटी अपॉन में वन अपॉन एफ एल, है ना, और ऊपर क्या था इसमें one point five minus one, one upon R one minus one upon R two, तो वन पॉइंट फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव, और ऊपर हो जाएगा one upon R one minus one upon R two, और अपॉन में आ जाएगा, देखो इसको सॉल्व करेंगे, पंद्रह में से सोलह गया, माइनस का एक बचा, माइनस का एक बचा, है ना, तो माइनस का वन अपॉन में सिक्सटीन हो गया, है ना, और इंटू में one upon R one minus one upon R two. ठीक है भाई, क्लियर है बात। इससे ये कैंसिल हो गया, ये वाली बात समझ में आ गई। देखो पास वाला पास वाले के पास और दूर वाला दूर वाले के पास, आ गई मेरी बात समझ में। अब देखो इसको यहीं कर लेते हैं, इसी पेज पे कर लेते हैं, खत्म। देखो एफ एल ऊपर गया तो एफ एल और अपॉन में क्या आ गया, ट्वेंटी आ गया, इज इक्वल्स टू, अब ध्यान से देखना ये तो कट गया, अब सिक्सटीन भी ऊपर चला जाएगा क्योंकि ये भाई ऊपर ही तो जाएगा, और माइनस का हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव इंटू में सिक्सटीन। अब देखो पॉइंट हटाएंगे, अपॉन में जीरो लगाएंगे, पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस, दो से कितने टाइम जाएगा, आठ बार जाएगा, आठ दूनी सोलह, ठीक है। अब देखो ये बीस और रह गया तो बीस उधर जाएगा मल्टीप्लाई में, तो एफ एल कितना आ जाएगा, बीस गुणा में आठ कितना हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा, तो माइनस आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ सेंटीमीटर आ गया। तो इससे हम कह सकते हैं कि जो हमारी फोकस दूरी निकल के आई है द्रव में वो माइनस के एक सौ साठ सेंटीमीटर है, और क्योंकि फोकस दूरी माइनस की है इसलिए उसकी प्रकृति अवतल ही रहेगी, क्योंकि अवतल लेंस की फोकस दूरी जो होती है वही माइनस में हम लेते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया था, आया होगा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। हम मिलेंगे ऐसे ही बहुत ज़्यादा बहुत सारी नेक्स्ट वीडियो में। सो गुड बाय गाइज।